नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम pav bhaji बनाएंगे, जिसके लिए हमने ये सब्जियां ली हैं: पत्ता गोभी, बंद गोभी, beans और शिमला मिर्च। गैस जलाकर उस पर एक कुकर रख लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, एक चम्मच pav bhaji masala डालेंगे और उसमें आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल लेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक कम ही डालें क्योंकि बाद में भी नमक डलेगा। अब हम इनको मिला लेंगे, अच्छे से इनको हम मिक्स करेंगे। उसके बाद हमने जो सब्जियां ली हैं वो इसमें डाल लेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जी ले सकते हैं, आपके पास जो भी सब्जी हो उससे आप बना सकते हैं। हमने आलू को अलग से उबाल लिया है। अब हम सभी सब्जियों को इसमें डाल लेंगे और मसाले में उसको मिक्स करेंगे। इस तरह से हमने सभी सब्जियां कुकर में डाल ली हैं और हम इनको अच्छे से मसाले में मिला लेंगे। इस तरह से हम इसको मसाले में मिलाएंगे। मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना क्योंकि इसको मैश करने में फिर दिक्कत आती है। अगर हम थोड़ा पानी डालेंगे तो ये जल्दी से मैश हो जाता है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाल लिया है। अब हम इसको चलाकर कुकर को बंद कर देंगे और इसमें हम दो सीटी लगा लेंगे। हमने कुकर को बंद कर दिया है। अब हम दो सीटी लगने के बाद इसको उतार लेंगे। दूसरी तरफ हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें मक्खन डालेंगे, Butter और जीरा डाल लेंगे। आप इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाल सकते हैं। इस तरह से जीरा भुन जाने के बाद हम इसमें प्याज और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इस तरह से हम प्याज को अच्छे से भूनेंगे। प्याज भुनने के बाद हम इसमें टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे, जो हमने एक साथ पीस लिया है। आप इसको चॉप करके भी डाल सकते हैं। पिसा हुआ जल्दी पककर तैयार हो जाता है। अब हम इसको मिक्स करके भून लेंगे। टमाटर और प्याज को अच्छे से भूनेंगे।
हमने इसको अच्छे से भून लिया है। अब ये इसमें हम एक चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर और मसाले के टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि हमने सब्जी में भी नमक डाल लिया है। इनको हम इसमें मिलाकर अच्छे से थोड़ा और रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इसमें एवरेस्ट का pav bhaji masala डालेंगे। हमने एवरेस्ट का pav bhaji masala लिया है, इसको हम दो चम्मच डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार मसाला ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब ये पककर तैयार हो गया है। हमने इसमें दो चम्मच pav bhaji masala डाल लिया। pav bhaji masala डालकर हम इसको मिक्स करेंगे। अब ये अच्छी तरह से भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें सब्जी डाल देंगे जो हमने उबाल कर रखी थी, और जो आलू हमने उबाल कर रखे थे उनको भी हम काट कर इसमें डाल देंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आप इसको मैश करें। हम इसको अच्छे से मैश करेंगे इस तरह से। सभी सब्जियों को हम इस तरह से मैश कर लेंगे कि पता ही ना चले कि इसमें हमने क्या डाला है। इस तरह से अच्छी तरह हम इसको मैश करेंगे। जितना हम इसको मैश करेंगे उतनी ही अच्छी pav bhaji बनकर तैयार होगी। हम इसको थोड़ा सा चलाएंगे। अभी इसमें कुछ पीस थोड़ा मोटा है, हम इसको और मैश करेंगे। अगर आपको मेरी ये pav bhaji पसंद आए, आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। हम इसको अच्छी तरह से दोबारा मैश करेंगे। अगर सब्जी में पानी होता है तो जल्दी से मैश नहीं होता, अगर पानी कम होता है तो सब्जियां जल्दी मैश होकर तैयार हो जाती है। pav bhaji खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ये जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अब हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें आवश्यकता के अनुसार थोड़ा पानी डालेंगे। हमने जिसमें टमाटर पीसे थे वो पानी धोकर इसमें डाल दिया है।
इस तरह से हम पानी को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको और पतला करना है तो थोड़ा पानी और डाल सकते हैं। इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें अगर ये गाढ़ी लगती है तो हम इसमें थोड़ा पानी और डाल लेंगे। हमें ये गाढ़ी लग रही है, इसीलिए इसमें हम थोड़ा पानी और डालेंगे। हमने थोड़ा सा पानी और डाल लिया है। इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसको दो तीन मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। अच्छे से हमने चला लिया है। अब हम एक बार और इसको इस तरह से मैश करके अच्छी तरह से मैश कर लेंगे और फिर हम इसको ढककर पकाएंगे। अब इसमें उबाल भी आ चुका है। एक दो मिनट हम इसको ढककर पकाएंगे। हमने इस पर ढक्कन लगा दिया है और दो मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। अब ये बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें नींबू का रस या नींबू को निचोड़ देंगे। इस तरह से हमने इसमें नींबू को निचोड़ दिया है। इस तरह से बच्चे भी सब्जियां खा लेते हैं। अब ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालकर हम गैस को बंद करेंगे और ऊपर से हम इसमें और मक्खन डालेंगे। इसमें जितना मक्खन डालते हैं ये भाजी उतनी ही अच्छी लगती है। हमने इसमें मक्खन डाल दिया है। अब हम दूसरी गैस जलाकर उस पर एक पैन या तवा रखेंगे और उसमें Butter डाल देंगे। Butter डालकर उसमें हम थोड़ा सा सॉस डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे। अब हम इसमें pav को सेकेंगे। ये चीज़ मिलाकर डालें तो pav और भी अच्छे लगते हैं। अब हम इसमें pav डालकर इनको अच्छे से दोनों तरफ से सेक लेंगे। कुछ लोग pav को बिना सेके भी खाते हैं, लेकिन सेकने से ये और भी टेस्टी बन जाते हैं। इस तरह से हम इनको दोनों तरफ से उलट पलट कर सेकेंगे।
अब pav भी सिककर तैयार हो गए हैं, इनको हम निकाल लेंगे। दूसरे को भी हम पलट देंगे। दोनों सिककर तैयार हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक सर्विसिंग प्लेट लेंगे। उसमें हम थोड़ा सा प्याज, नींबू, कटी हुई हरी मिर्च और pav bhaji दोनों रखकर सर्व करेंगे। भाजी में हम मक्खन डालेंगे, ऊपर से हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। इस तरह से pav bhaji बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको सर्व करेंगे। हमने इसको सर्व कर दिया है।